आज बात समयदा कर्मियों जरा सोच कर देखिये क्या 3,000 में आप अपना और अपने परिवार का पेट पाल सकते हैं सोच कर देखिये क्या इस दौर में 3,000 रुपे में इस जिन्दी की गाड़ी खीची जा सकती है बड़ा जीब सा लग रहा होगा ना लेकिन समयदा कर्मियों की हालत ऐसी ही है राजस्तार में समयदा कर्मि ठेला, पट्री और मजदूरों से भी बत्तर जिन्दी की जीने को मजबूर हो चले है समयदा कर्मि लंबे वक्त से अपनी मागों को पूरा करने की मांग कर रहे है लेकिन नतीजा आज भी सिफर आज तक नहीं बत दे आज इसी पर करेंगे बहस उससे पहले आप देखें यह पॉर्ट राजस्थान में सम्विदा कर्मी बड़े मुश्किल दौर से गुजर रहे सम्विदा कर्मियों की हालत मजदूर से भी बत्तर है जिससे उनकी जिंदगी अंधेरे में डूपती जा रही है सम्विदा कर्मियों की आधी जिंदगी सरकार के आगे धर्णा प्रदर्शन में गुजर जाती है सरकारे बदल जाती है लेकिन सम्विदा कर्मियों की हालत नहीं बदलती सम्विदा कर्मियों को घर चलाने तक के लिए पैसे नहीं मिलते जिससे तंग आकर कई बार सम्विदा कर्मी मौत को घले लगा लेते है 3,000 से 5,000 रुपे तक का बेतन पाने वाले सम्विदा कर्मी सड़क किनारी लगाने वाले रेडी पट्री और मजदूरी करने वाले से भी बुरी जिन्दगी गुजारने को मजबूर है लेकिन सूबे में नई सरकार आने के बाद समिदा कर्मियों को उट के मुँँ में जीरा वाली कहावत सी राहत मिली है सरकार में मनरेगा में काम करने वाले समिदा कर्मियों की पांच फीसदी पारिश्ट्रमिक में बढ़ होतरी की गए ये नियम भी पांच सार से ज्यादा वक्त से काम करने वाले समिदा कर्मियों पर ही लागू होगा तो साथ दिन पहले हट आए गए हजारों सम्विदा कर्मियों में महस पची सो सम्विदा कर्मी को ही बहाल किया गया है हाला कि सम्विदा कर्मियों की समस्याओं को लेकर कैबिनेट सब कमिटी की पहली बैचक भी हुए समीति के संयोजग उर्जा मंत्री बीडी कल्ला ने सारे विभागों को इन कर्मचारियों के आखड़ जुटाने के निर्देश दिये प्रानुबिक जानकारियां इन लोगों से सबसे ली है किस-किस देपार्टमेंट में कितने-कितने समीदा करनी है कितनी अवदीद से काम करें इस सारी प्रानुबिक जानकारियां लेकर कि आगे इस सब जानकारियां आ जाएगे तो उसके आगे फर्दर स्टेप उठाएगे तस्वीर साफ है कि सरकारों के उपेक शाओ ने सम्विदा कर्मियों और उनके परिवारों को फुटपात पर फेक दिया है देश से गरीबे दूर करने का वारा करने वाली सरकारे सुने सम्विदा कर्मियों का दर्द कि समधा कर्मी मजदूरों से मारी हालत में जीने को मजबूर है ऐसे में समधा कर्मी नई सरकार की तरफ उम्मीद भरी निगाहों से देख रहे हैं कि नई सरकार किसी तरह समधा कर्मियों को इस बुरी हालत से निकाने भरतराज, Z-Media, जैपूर सालों गुजर गए लेकिन समधा कर्मियों का दर्ध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा और इसी दर्ध पर आठ चर्चा के लिए हमारे साथ गैस जुड़ चुके हैं जितेंद्र श्रीमाली जी है, प्रवक्ता, BJP से वो हमारे साथ जुड़े को हैं जैपूर स्टूडियो से वही पर मनीश गोधा जी, बैस पत्रकार है, वो भी हमारे साथ जुड़े को हैं अशोक सिहाग, प्रदेश संयोजक है, राजस्थान विद्यारति मित्र शिक्षक संग जैपूर से वो भी हमारे साथ जुड़े है प्रदेश प्रवक्ता, पीसी सी से, वो भी हमारे साथ जुड़े चुड़े है, आप सभी का स्वागत है सर, जीराजस्थान न्यूस पर, इस चर्चा का दौर शुरू करते हैं, सबसे पहले, गजिद्र, साकला जी, आपका मेरु करना चाहूंगी, चुकि सरकार इस बार आ कहा गया था कि कोई भी व्यक्ति अगर काम करता है किसी ठेकेदार के अंदर, लेकिन उसे वेतन अगर सरकार की ओर से दिया जाता है, और एक स्थाई कार्मिक के तरही वो काम करता है, तो उसका वेतन भी स्थाई कार्मिक के अनुरूप ही दिया जाएगा, आखिर इस काम पर आखिर इस आदेश पर इस कानून पर कार्ये क्यों नहीं होता सरकार आती है बदल जाती है सबसे बाग दिखाए जाता है समविदा कर्मियों को लेकिन नतीजा ढाक के तीन पात क्यों ऐसा ऐसा नहीं है मेडम सबसे पहले तो ये बात समझने की जरूत है कि एक तरफ तो समीदा कर्मचारी है और एक ठेके पर काम करने वाले कॉंटक्ट की लेबर है इन दोनों में बहुत बड़ा फर्क है समीदा कर्मचारी वो है जिनको सरकार ने अनुबंद पर रखा है और ठेके कर्मचारी रखे गए है वो ठेके दार की फर्म के अगेस्ट काम कर रहे है तो यहां पर समीदा कर्मियों की बात हो रही है जिनमें लोग जुम्बिस के पांशारी वह जिनकों अंदर वो काम भी करने वाले हैं जिनकों की पैरा टीचर के रूप में रखा गया था जिनकों की आंगन बाड़ी के कारेकरता की रूप में रखा गया था इन तमाम लोगों को समीदा कर्मी माना गया है और राजस्तान के अंदर कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाव के आदर लोग जुम्बिस के करमचारी ने जिसके अंदर आपके आंगन बाड़ी के और जिसके अंदर पैरा टीचर्स भी है इस तरह के जो समीदा कर्मी है उन समीदा कर्मियों का विस्तरत पूरी जांकारी हासिल करने के बाद इनको हम ग्रामिंड स्वेच्ष सेक्षा सेवा अदीनियम 2010 के अंतरगत इन तमाम लोगों को हम रेगुलर करने की हमने जिम्मेदारी ली है और उसके अंतरगत राजस्तान के उर्जावान मुख्यमंत्री असोग जी गहलोच साब ने तुरंत कमेटी का गठन कर दिया बीडी कल्ला साब के नित्तों में कमेटी का गठन हो गय अबी तक अंजाम पर पहुंश नहीं पाई है गोश्रापत्र की बात कर ले जाया तो ऐसा नहीं है कि पहले भी कई बार इस बिंदू को शामिल किया लेकिन काम आज तक नहीं हुआ ये कुठारा घात ही है ये बिल्कुल पहले भी किया गया है जितेंदर श्रीमाली जी का रुख कर लते हैं जितेंदर श्रीमाली जी जहां पर 1970 ठेका मजदूरी अधिनियम का हमने जिकर किया है इसके साथ 1976 में एक और अधिनियम बना गया था वो था समान वेतन अधिनियम उस पर भी कोई काम नहीं किया आखिर क्यों इस तरहे की जो कुठारा गात है वो समिधा कर्मियों पर किया जा रहा है क्यों सरकारे आती है बदल जाती है लेकिन इन पर ध्यान नहीं दिया जा सकता समिधा कर्मियों ने क्या कुछ बिगाड़ा है सरकार का देखें सबसे पहले तुम यह कहना चाहूँगा कि यह सारी समस्या कॉंग्रेस के सरकारों के समय में एक बेरोजगारी की समस्या से को दूर नहीं कर पाने के बीच में एक सुनावों को समय देखते वे जो कॉंग्रेस की निती रहती है कि एक छोटा सा ऐसा सभूपा चोड़ो जो इस प्रकार के वंचित जो लोग है जो गरीब लोग है उनको तचकालिक रहा है था समयदा कर्मियों को क्यों पांच सार तक ग्राज करने के बाद भी उनकी मांगे जस्केता स्काइए 277-75 के समय से ये दोर चला रहा है बूल समझ्या इस देश की जो थी वो थी इस देश की बेरोजगारी दूर करना और बेरोजगारी जब दूर नहीं हो पाई इतने इस देश में 70 साल के इतियास में 65 साल इन्होंने राज किया और जब बेरोजगारी की समझ्या दूर नहीं हो पूर तरह से कॉन्गस को अधितात है इसा नहीं तक राजस्थान की बात ख़लेते हैं सरकार तौ आपकी विनिका इस नहीं चैसा नहीं सरकार तो आपकी और से कोई प्रियास नहीं किये जा सकते थे बीजेपी सरकार के अंदर जो बनावा नियम है वही बतारों मेड़ में कि बीजेपी सरकार के समय में ही ये नियम बना कि अगर सरकारी नियुक्ती के अंदर समीदा कर्मी को ये अप्लाई करता है तो उसको उसके जो जितने समय उसने काम कर रहा है जैसे एक वर्स से लेके दो वर्स से कम काम किया है तो को पांट एक कर देखर के अपना और अपने परिवार का खर्चा पानी क्या तीन हजार रुपए में निकल सकता है ठीक है ठीक है मनीश गोधा साब का रुख कर लेते हैं हमारे साथ जुड़ेक में लगाता है मनीश गोधा साब एक दूसरे पर आरोप रत्यारोप लगाना बहुत आसान बात है लेकिन जो व्यक्ति इस परिस्तिती से गुजर रहा है दो चार हो रहा है उस पर क्या बीटती होगी क्योंकि इसनी की बढ़ात्री तनी मामूली से बढ़ात्री की गई है अगर पांच हजार पर भी प्रतिशत बढ़ाए जाता है तो धाइसो रुपए होता है धाइसो रुपए आज के दौर में पूजा मुझा लगता है कि प्रॉब्लम बेसिकली यह है कि सरकारें अपनी बला टालने के लिए मतलब जो बेरोजगारी की जो स्था है उसका स्थाई समधान तो कोई करना नहीं चाहती सरकारें उसके लिए कोई कॉंक्रीट पॉलिसी बनाना नहीं चाहती उसकी जगे एक की इस तरह की की व्यवस्था करती है कि उन से उनका काम निकल जाए और वो जो रोजगार देने का एक जो शगूफा है या नारा है वो भी पूरा हो जगा then का काम सरकारी कर्मचारियों के बढरोश närहीं चल सकता बहुत सारे ऐसे काम होते हैं कि सरकार को एक्स्राम एनफो trad them होती है अब उस काम को करने के लिए सरकार संविदा कर्मियों को भरती करती है संविदा कर्मी जब भरती होता है तो वह जानता है कि उसके दमाग में कहीं न कहीं कि लालच होता है जो हमारी सरकारों और कोर्ट ने रोक लगा दी है कि आप बैक डॉर से एंट्री नहीं कर सकते हैं तो पहले यह होता था कि संविदा करमी आ जाते थे और बाद में उनको रेगुलराइज कर दिया जाता था तो एक परंपरासी चल गई फिर जब से रोक लगी है उसके बाद से अब एक्जाम करा समधान नहीं हो सकता मुझे लगता है कि कही न कहीं जो इस देश का बेरोजगार उसको खुद को सोचना पड़ेगा कि हम सरकार के इस चंगुल में ना पसें और खुद अपने लिए कुछ ना कुछ करने की सोचें यदि हम इस तरह से कुछ करने की सोचेंगे तब ही जाकर क सरकार के पास इन चीजों का कोई समाधान नहीं क्योंकि सरकारों के पास वह उतना संसादन ही नहीं कि आप जितने संविदा कर्मी भरती करते हैं उनको रेगुलराइस कर सकें सरकार हमेशा जब भी आती है जो भी पॉलिटिकल पार्टी जाती है वहर घोशना पत्र में यह सरकार है उनको करने की स्तिती में जो अ हमेशा वह होगा कि वह परिक्षा परिक्षा जब हो गी तो उसमें जो संविदा क्रमी वह भी भरती होगा जो नया करेगा और जो नेर्ड होगा उसके हो जाएगा लेकिन जो समुन साल तक काम कर लिया Rs. 3000 क्याल 2,000 उसकी आकांक्षा है कि मुझे रेगुलराइस कर दिया जाए लेकिन सरकार के हाथ में आप वो तरीका नहीं है तो खुछ समविदा करमी को भी सोचना पड़ेगा अब मुझे लगता सरकारों को भी सोचना पड़ेगा कि इसका को दूसरा तरीका निकाला जाए जो उनको जरु तक बीजेपी स्था में रही तो कॉंग्रेस के और से लगातार निकलता हुआ नजड़ नहीं आया है क्या कुछ विधा इसके पीछे है क्या कुछ परेशानिया है खुद आश्वक सियाग जी आपकी विधा आपपी बता दीजे पूजा जी पूजा जी कॉंग्रेस ने अपने चुनावी गोशना पत्र में समिधा कर्मियों को स्थाई समधान के लिए का है उसका हम स्वागत करते हैं अगर बीजेपी सरकार की मनसा होती तो उस बरती परकलिया को वो पूर्ण करवाती उसके अच्छे तरीके से पहरी मेड़ी करवाती अब बात करें कॉंग्रे सरकार की। इतनी भी तातकालिक समझें उनका हम तुरंत प्रवाव से समाधान करते हैं और इनके स्थाई समाधान के लिए क्या किया जा सकता है उसके उपर हम विचार करते हैं जिस तरीके से कॉंग्रेस वाले बीजेपी के उपर डाल रहे हैं परंतु इसके अंदर जो पिसरा है वो और केवल समीधा कर्मी है यदि वर्तमान में भी सरकार चाहे तो विद्दाले साय कि भरती जो वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट में है उससे सीधा 33,689 लोगों का भला होता है और एक लाइन के अंदर सिरफ इतना जाएन कि इस वर्ती परकरिया का जल्द से जल्द समाधान कि किया जाए एजी से डबल एजी से या सरकार के जो भी अधिकता है उनसे उतकी अच्छी तरीके से पहर भी करवाई जाए बिल्कुल अशोग जी चाहे बीजेपी हो या पिर कौंग बैसेसा नहीं किसी एक पर आरोप है दोनों की कि जब भी सरकारे रखी दोनों ही पार्टि क्या कुछ रहेगा आपका? इजेपी सरकारती तो कौंग्रेस में एक वकीलों का एक समूह था वो समूह निकलने वाली प्रतेग बरती के उपर इस प्रकार की अच्छन कोई ना को लगा करके और इसको कोड़ना कीवल किसी कारण से कोट में अटकाने का काम लगातार किया और इस बात को इन्हों देखा जब 26,000 लोगों की बरती की आईकोट ने जब कर दिया और यह कह दिया कि हाँ इसकी बरती कर दी जाए और वो बरती प्रक्रिया चालू हो गई उस समय भी चुनावायों के हैं एप्लिकेशन लगा करके इन्हों ने यह एप्लिकेशन लगाई किसाब यह बरती इस समय चुन पर बुड़ लगा करके और उनके साथ में जिस प्रकार से चलावा किया गया उसका उधरान देखेंगे आज गोशनाव पत्र के अंदर जिस प्रकार की बात कही गई तो हमको यह समीधा कर्मों की और राजस्तान के बेरोदगारों को इस बात की आप आप आशक का एक अपे आप जब तक उसका समाधान चाहते तो आप सही तरीके से समाधान कर सकते थे इसकूल खुक्षा और फोलेज शिक्षा के अंदर जो आप बोल रहे थे तो बीच में नहीं बोल रहा था अब बता रहा हूं आप जब बोल रहे थे बीच में ने कि यहां पर नरीगा करवाई दूसरे आप बीकी बात को सुनना नहीं चाहते हैं कि सथी को पत कल सकते हैं के सब्सक्राइट हो सब्सक्राइब जाते हैं इन विडियोगा कर 캡ल कब डिभसा ये présentation판 , अच्वएर मश्वाशन प्रकोफ रात हो ने विए सब्सक्राइब करते हैं प्रच्प चुनाव कंदर जाएगा आप के वाट करें चुनाव जाएगा आप पांट परजेंट वोट मिलें इसलिए इतना गमड करके और आप बाइब करिए राजस्तार भद्या प्रच्प्षक्षान ने बढ़ा करके गजिंद्र जी पांट पर अगर पांच प्रतीशत के बढ़ाती मानी जाते है तो धाइस रुपे क्या यही उम्मीद लगाई थी यह जनिता यह संविदा कर्मियों के अंदर समीधा कर्मियों के लिए पिछली सरकार ने समीधा कर्मियों पर 10% पर बड़ोत्री की और आज समीधा कर्मिय जो 25 साल से नौकरी कर रहे हैं उनके तंखाएं 20,000 से उपर हैं कौन कह रहा हैं आपको 3000, 2000, 5000 गलत तरीके से बिसार आकरे कह रहे हैं तुम से 5000,000 गलते हैं तो आपके सामने रख सकते हैं सर सचा है अशुक सिहाग जी से जान लेते हैं अशुक सिहाग जी नहीं मिला है ने तो बीजेपी सरकार बली है और नहीं कॉंग्रेस सरकार बली है इस बात का दुख है मडम दोजार आट के चुनाओं के अंदर वसंद्रा जीने पोस्ट लगा के त्यार नहीं है अब मैं खुश हूँ यहीं गाजाग अब मैं खुश हूँ और समीधा कर्मियों को जो लोग तुमें से करमचारी हैं उनके नोसो आटारी स करमचारी को पोस्टिक दे दी आप आपने चुनाओं करके और वास्ता में दोजाओं करमचारी वह बहुत के कास की ग्रास में चले गए और आज भी 562 करमचारी लोग जुमिस के आज भी इनके जी को रो रहे हैं और इन्हों ने जूटे एड़ लगा है कि हमने 900 लोग जुमिस के करमचारियों को आप तं का ये माने के लिए अपनी फोटो देखर के पोस्ट लगाए तो आप बढ़ा दीजे ना आपने 500 बढ़ाने के लिए आप सरकार में हैं समीधा कर्मियों को नियमती करें की बात की है जितेंद्र जी आपने भी जब घोशना पतर जारी किया था जब आपकी सरकार्थी तभी लाव संहिदा करमियों को स्वाइक ताई के बालो करसे हैं जतेंद्र भी पंटर लसार राजस्तान के सरकार और राजस्तान को मुक्छे मंत्र एक मिटर गजिन्डर जी एक मिर इनने जतेंद्र जतींद्र सब्सक्राइब करने के बादे का आपके सरकार ने कितना काम किया कितनों को आप कर पाए इस था आप बता दीजिए कि वर्तमान में जो जार विद्यार्थी मित्र वंचीत हैं रोजगार से क्या आप उनको रोजगार दे रहें और जो विद्धाले साय के बढ़ती वर्तमान में नहाइक परक्रिया के अंतरगा तटकी हुई है क्या लोग सवाचुनाव से पहले-पहले आप उसका समाधान करवाने जा रहे हैं दे वो नियमों में नहीं आते जितने लोग डियमों में आ रहे हैं सुप्रीम पोल्ट की गाइडलाइन के अनुसार ये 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 गाइडलाइन आप विद्धालों से पहले क्यों नहीं बताई बिल्कुल बताई है मनीज जोधा साहब पहली सब कमिटी के बैचक हुई उसमें सारे विद्धावों को आगरे जुटाने के स्थिति असफ़स्ट करने के निर्देश्चित कर दिया गया है उन्जा मुक्री कोर से क्या कुछ लगता है पहली ही बैटक में इस बार उम्मीद तो जगी है समेदा कर्मियों को लेकर मीटिंग तो ली गई है बातचीर का जो द कॉश्ट कमिटिंग कई littra करने के लिए बनती है सरकार में कई सब कमीटी बंती है पिछली सरकाल में बनी थी इसकी पिछली सरकार्णमें बनी थी लेते रहेंगे आंकड़े समय पर कुछ न कुछ देते भी रहेंगे लेकिन कभी भी स्थाई समाधान हो ही नहीं सकता इस समस्या का क्योंकि आपके पास लगभग आप जितना काडर है न सरकार का उसका लगभग 25% 20% के आसपा संविदा करमी हैं आप कहां पर उनको नियमित करेंगे कैसे करेंगे कहां से लाएंगे इतने रिसोस और यदि आप उनको नियमित करेंगे तो फिर जो और जो लोग आकर के रोज हर साल बेरोजगारी की भीड में शामिल हो रहे हैं उनको नोकरी कब दें गया तो यह स्थाई समधान कभी भी नहीं कर सकती है सरकार कोई सरकार नहीं कर सकती जब तक इस प्रतीशत लोगों ने हा में दिया और 53 प्रतीशत लोगों ने ना में दिया यानि लोगों को भी यह उम्मीद नहीं है कि सरकार इस बार समीदा कर्मियों को इस मुश्किल से इस मुश्किल भरे समय से रिकार पाएगी आप सबय हमारे साथ इस बहुत बहुत शुक्रिया त से बात्चीत करने के लिए और इसी के साथ फिलाल यूजन यूज में इतना ही लिए